Hey guys, welcome back on Indian reaction on cricket. तो गाइस पाकिस्तान का गाइस ना तो स्क्वाड अनाउंस कर दिया है against England जो टेस्ट मैच खेलने वाले। तो गाइस let's see कौन से कौन से प्लेयर्स अनाउंस हुए हैं। तो guys Shan Masood as a captain, ठीक है, लास्ट टाइम परफॉर्मेंस नहीं आई थी, ठीक है, इसको मतलब चांस मिलना चाहिए, ठीक है। Saud Shakeel vice captain, okay चलो वो भी uh, अच्छा बैट्समैन है। अमीर जमाल, तो guys one of the best, ये Aamir Jamal is one of the best, ठीक है, ही इज ऑलराउंडर, ये होना चाहिए भाई। शादाब के जगह पे अगर ये खेलता था ना गाइस मचा देता। Aamir Jamal is one of the best, और बोलते ना है, अच्छा अच्छा आ, है। अब्दुल्ला अब्दुल्ला शफीक, तो इसका तो भाई मतलब चल रहा नहीं भाई, बहुत टाइम से बहुत टाइम से नहीं चल पा रहा ये। अबरार अहमद, तो गाइस एक मिस्ट्री स्पिनर चाहिए तो है, तो उस रखा है मतलब, ठीक है। तो है बाद में है बाबर आजम भाई, टट्टी भाई, टट्टी भाई, सोलह मैच हो गया, सोलह सत्रह मैच हो गया है। इंटरनेशनल में अभी तक एक पचास नहीं आया, इंटरनेशनल मैच की बात करो, ठीक है। डोमेस्टिक में तो भाई बहुत रन बनते हैं, <laughs> इंटरनेशनल मैच में आ जाते तो भाई ठीक है। बाबर आजम घंटे का किंग, ट्विटर पे भाई सब किंग किंग बोलते रहते, पता नहीं क्या किंग का कौन सा परफॉर्मेंस किया अभी तक एक भी आदमी। मीर हमजा, ठीक है, ये मुझे <coughs> पता नहीं है। मोहम्मद, ये सब शायद से मीर हमजा, हमजा शायद से पता नहीं मुझे इतना पता नहीं। फिर ये मोहम्मद मोहम्मद रिजवान, ठीक है, मोहम्मद रिजवान ने टेस्ट मैच में अच्छा खेला था अगेंस्ट बांग्लादेश, उसका ही परफॉर्मेंस था, बाकी कोई परफॉर्मेंस नहीं कर पाया। Naseem Shah good bowler. <coughs> Noman Ali, I don't know about Noman Ali. Saim Ayub, भाई कितना चांस और, कितना चांस और। हम्म सलमान अली आगा, तो he is a good batsman as well as bowler also, so wicket निकाल के दे सकता है। सरफराज अहमद भाई, he should be a captain, he should be a captain, mark my words guys, ठीक है, सच्ची बोल रहा हूँ guys, mark my word, he should be a captain of Pakistan team, but उसको भाई किक कर दिया है भाई, मतलब बिट्रे कर दिया है पूरा पाकिस्तान cricket ने, तो उसका आ, बोलते ना नतीजा अभी भुगत रहे भाई सब। और जो लास्ट में शाहीन शाह अफरीदी भाई, थोड़ा उसको रेस्ट दो भाई, रेस्ट, इसको रेस्ट दो, रेस्ट। सुनो भाई पाकिस्तान cricket, रेस्ट दो भाई बंदे लोग को, नए लोग को भाई चांस दो।
पाँच ओवर के बाद बॉलिंग नहीं हो पाती, फिटनेस का मसला है, सब बहुत सारा चीज़ है। तो गाइस आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ गया रहेगा गाइस, ठीक है। तो गाइस लेट्स सी पाकिस्तान क्या करती है against England. डाउट है भाई कि बांग्लादेश से जीत नहीं पाए तो इंग्लैंड से भी क्या उम्मीद रखूं भाई, उम्मीद ही नहीं है भाई, उम्मीद कुछ भी नहीं। पहले जो पाकिस्तान की टीम थी और अभी की जो पाकिस्तान की टीम है भाई, ऐसा cricket फैन भाई क्या बोलूँ भाई, सब <coughs> जो घंटे वाले किंग है भाई सब, वो चाचा रिश्ता सब, चाचा इफ्तिकार भेंडी सब मिलके cricket को पूरी बदनाम कर दे। अभी देखते भाई आगे क्या होता है पाकिस्तान cricket का, भाई क्या मोहसिन नकवी करता है। लेट्स सी पीसीबी को कहाँ से कहाँ लेके आ गए है, अब वापस कहाँ लेके जाना है। Hope for the best for Pakistan cricket. तो गाइज आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आ गया रहेगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो guys make sure like and subscribe the channel. मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching guys, stay blessed and stay happy guys. Thank you so much.